हेलो एवरीवन, आप सभी का The E Nub पर स्वागत है। मैं विश्वजीत सिंह। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम UGC NET के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, UGC NET आज के समय में एक करियर ऑप्शन के तौर पे बहुत बड़ा ऑप्शन है और बहुत अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि नॉर्मली एक एज ए स्टूडेंट में बात करूं तो हम सभी के मन में क्या होता है एज ए स्टूडेंट कि भैया इस वाले Exam को देते ही हमें कोई जॉब मिले, नौकरी मिले, क्योंकि नौकरी की हालत जानते हो, जॉब की हालत क्या है हमारे इंडिया में, बहुत बुरी अभी स्थिति चल रही है। तो UGC NET एक ऐसा प्लेटफॉर्म देता है कि जैसे ही आप इस Exam को क्लियर करते हो तो आपके सामने दो सबसे बड़े जॉब ऑप्शन खुल के आ जाते हैं। एक जूनियर रिसर्चर के तौर पर किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में और दूसरा असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में आप लग सकते हो। ये तो मैंने दो बताया जो मेन है, साथ साथ आपको कई सारे पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर में भी NET Exam क्लियर करने के बाद जॉब मिल जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे ये बहुत अच्छा करियर ऑप्शन खुलता है जिसमें मास्टर की डिग्री करने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनकी पहली पसंद होती है कि UGC NET का Exam देना और आगे अपना करियर को सुधारना। तो हम थोड़ा सा बेसिक चीज़ों के बारे में इसके इस वीडियो के अंदर में जानेंगे, जैसे UGC NET का मतलब अप्लाई हम कैसे कर सकते हैं, UGC NET है क्या, ठीक है, इसकी तैयारी हम कैसे करें, कितना कट ऑफ आता है, कितना आ, क्या क्राइटेरिया है, क्या क्या चीज़ें चाहिए, कितने प्रतिशत मार्क्स चाहिए, ठीक है, और इसमें एज लिमिट क्या रखा गया है, इन सब चीज़ों के बेसिक चीज़ों के बारे में बात करेंगे। ठीक है, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, किन सब्जेक्ट में हम UGC NET को अपेयर कर सकते हैं, ठीक है, कितने सब्जेक्टों में अपेयर किया जाता है, ठीक है, Exam कितनी बार होता है, Exam कब होता है, ठीक है, कितने लेवल होते हैं, सब कुछ जो बेसिक क्वेश्चंस एक स्टूडेंट के मन में आते हैं वो सारा क्वेश्चन का यहाँ पे सॉल्यूशन मिल जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे आपको समझ में आए। ठीक है, सबसे पहले हम कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में बात करते हैं। UGC NET, ठीक है, ये Exam का नाम है आपका। UGC का मतलब क्या हो जाता है, University grant commission. सभी जितने भी कॉलेज हैं भारत के अंदर में, जितने भी कॉलेज और यूनिवर्सिटी हैं भारत के अंदर में, सबको रेगुलेट करने वाली संस्था को हम UGC कहते हैं, University grant commission, जो सबको रेगुलेट करती है। रेगुलेट करने का मतलब क्या, चलाती है, वही रूल रेगुलेशन बनाती है कि भैया इस हिसाब से चलाना है, इस हिसाब से ये वाला सब्जेक्ट ऐड करना है, सब कुछ वो करती है, तो उसको हम UGC कहते हैं। ठीक है, तो UGC क्या करती है, रेगुलेट करती है यूनिवर्सिटी को। तो UGC NET एक Exam है। NET को क्या कहते हैं, National Eligibility Test. ये नेशनल राष्ट्रीय स्तर पर एक Exam लिया जाता है एलिजिबिलिटी को टेस्ट करने के लिए आपके लिए कि भैया आप एलिजिबल हो या नहीं हो, इसको टेस्ट करने के लिए Exam लिया जाता है। जैसे ही आप ये Exam क्लियर करते हो, नंबर अच्छे आते हैं आपके, परसेंटेज अच्छी आती है, तो उसके बाद आपके सामने दो सबसे बड़े करियर ऑप्शन के तौर पे खुलते हैं, क्या, असिस्टेंट प्रोफेसर का और जूनियर रिसर्चर का। ठीक है, ये दो सबसे बड़े ऑप्शन खुल जाते हैं। हम बात करें UGC NET का Exam कैसे लिया जाता है, तो UGC NET का Exam National testing agency के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है। NTA, National testing agency के द्वारा ये कंडक्ट करवाया जाता है। ठीक है, ये NTA national testing agency के द्वारा इसको कंडक्ट करवाया जाता है और ये साल में दो बार इसका Exam होता है, ठीक है। आज चलते हैं, अब ये तो मैंने थोड़ा सा बेसिक आपको बता दिया है, अब विस्तार में हम इसको समझते हैं कि क्या एज लिमिट है, क्या क्राइटेरिया है, ठीक है, थोड़ा विस्तार में जानते हैं दोस्तों। इस वीडियो के अंदर में हम इन पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे कि कैसे अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी है, क्या हाईलाइट है, ठीक है, ये सारा कुछ देखेंगे। साथ साथ देखेंगे करियर ऑप्शन ऑप्शन के तौर पर और क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हैं, ठीक है। बात करें UGC NET के बारे में, तो जो UGC NET है, द National Eligibility Test के नाम से इसको जाना जाता है। NET के Exam का फुल फॉर्म हो गया National Eligibility Test, ठीक है। इसको UGC NET के नाम से भी बोलते हैं, ठीक है। आप National Eligibility Test बोलो, NET बोलो, या UGC NET बोलो, या NTA UGC NET बोलो। NTA क्या हो गया, जिसके द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है, National testing agency, ठीक है, उसके द्वारा इस Exam को कंडक्ट करवाया जाता है। जैसे ही आप इस Exam को पास करते हो तो आप एलिजिबल हो जाते हो किसके लिए, the post of assistant professor और जूनियर रिसर्चर फेलोशिप के लिए। और आप इन इंडिया में कहीं भी किसी भी कॉलेज यूनिवर्सिटी में वर्क कर सकते हो। दोस्तों ये ऑप्शन ऐसा हो जाता है कि जैसे मान लो आप इसको क्लियर किए जूनियर प्रोफेसर के तौर पर, जूनियर असिस्टेंट, जूनियर रिसर्चर के तौर पर या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर लगते हो, धीरे धीरे क्या आप कॉलेज में पढ़ा रहे हो, तरक्की होगी, धीरे धीरे आगे बढ़ने का ऑप्शन बहुत अच्छा मिल जाता है यहाँ पर, ठीक है। बहुत सारे आप में से जो एमए करने वाले बच्चे होते हैं, जो भी एमए कर रहे हैं, ठीक है, तो उसमें से 90% बच्चों का एम होता है कि वो NET का Exam क्लियर करे, ठीक है। और एक आंकड़े के अनुसार दोस्तों पर ईयर 8 से 10 लाख बच्चे UGC NET का Exam देते हैं। UGC NET का Exam देने वाले बच्चों की संख्या भी बहुत ज़्यादा है, 8 से 10 लाख बच्चे पर ईयर UGC NET के Exam को अपेयर करते हैं, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा करियर ऑप्शन के तौर पे मिल जाता है उन बच्चों के लिए जिनको कॉलेज में पढ़ाना पसंद है, ठीक है, जो लेक्चरर के तौर पे वर्क करना चाहते हैं, ठीक है, रिसर्चर के तौर पे वर्क करना चाहते हैं, तो उनके लिए ऑप्शन बहुत ही ज़बरदस्त हो जाता है दोस्तों। आगे बात करें दोस्तों तो 2018 तक जो UGC NET का Exam कंडक्ट करवाया जाता था वो सीबीएसई के द्वारा करवाया जाता था। सीबीएसई के बारे में तो आप तो भली बात ही जानते होंगे, क्योंकि नाइन्थ का, टेंथ का बोर्ड और ट्वेल्थ का बोर्ड सीबीएसई द्वारा ही लिया जाता है, ठीक है। दिल्ली के अंदर में, मैं दिल्ली से पढ़ा हूँ तो दिल्ली में सीबीएसई बोर्ड ही कंडक्ट करवाती है। और भी अब तो धीरे धीरे एक तरह से चलन हो चुका है कि हर जगह सीबीएसई बोर्ड से ही पेरेंट्स पढ़वाना पसंद करवाते हैं, ठीक है। तो सीबीएसई बोर्ड द्वारा पहले 2018 से पहले तक NET का Exam कंडक्ट करवाया जाता था। सीबीएसई जब लेता था तो उस समय टोटल 84 सब्जेक्ट्स के अंदर में NET का Exam होता था और ट्वेंटी, टोटल 91 सिटीज़ के अंदर में ये Exam को कंडक्ट करवाया जाता था। मतलब भारत के इक्यानवे, 91 सिटीज़ के अंदर में ये Exam होता था 84 सब्जेक्ट के लिए। अब क्या किया गया, 2018 के बाद, दिसंबर 2018 के बाद ये चीज़ें चेंज हुई। UGC NET का Exam को करवाने के लिए जो कंडक्ट करवाने का जीमा है वो National testing agency को दे दिया गया, ठीक है, NTA को दे दिया गया। National testing agency जो एक सरकार द्वारा बनाई गई एक संस्था है जो कई तरह के Exam और भी लेती है, ठीक है। भारत के अंदर में होने वाले जितने भी Exam है, ज़्यादातर Exam National testing agency के द्वारा ही करवाया जाता है, ठीक है। अब UGC NET का Exam भी यही करवाती है। इसके करवाने के, इसके हाथ में आने के बाद क्या हुआ, कुछ चीज़ों में चेंजेस आई, जैसे नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स जो हैं वो बढ़ गए। 84 था पहले जब सीबीएसई करवाती थी, अब 96 प्लस में है।
और जो 91 सिटीज़ की जगह पे अब ज़्यादा सिटीज़ में इसके Exam का लिया जाता है, ठीक है। दोस्तों आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट ये एक रहने वाली है कि आप सब जितने भी बच्चे हैं आप हमारे The E Nub से जुड़िए, ठीक है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, एक सेकंड से भी कम टाइम लगता है यार, तो अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। बेल आइकन को दबाइए, जिससे फ़ायदा ये होने वाला है कि आने वाले समय में जो भी वीडियो रिलेटेड अपडेट मिलेगा आपको टाइम पे मिलेगा, आप देख पाओगे, ठीक है। और एक रिक्वेस्ट ये भी है कि आप हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को Join कीजिए, ठीक है, जो Telegram हो, व्हाट्सअप हो, ठीक है, Instagram हो, कहीं पे भी, Twitter हो, कहीं पे भी Join कीजिए, ठीक है। वहाँ पे आप किसी भी तरह के क्वेश्चन को पूछ सकते हैं, कमेंट करके ही पूछ सकते हैं, जिससे आपके डाउट्स को सॉल्व किया जा सके, आपके सारी क्वेरीज को सॉल्व किया जा सके, ठीक है। आगे बात करते हैं दोस्तों, तो UGC NET के अगर क्वालिफाइंग क्राइटेरिया की बात करें तो सबसे मेन चीज़ क्या हो जाता है कि भैया आप मास्टर के स्टूडेंट होने चाहिए, आपके पास एमए की डिग्री होनी चाहिए, मतलब मास्टर की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। किसी भी सब्जेक्ट में हो तो आगे हम देखेंगे किस किस सब्जेक्ट में होता है, ठीक है। इसमें अगर आप मान लो जर्नल कैटेगरी से बिलोंग करते हो, जर्नल हो, तो आपको 55% मार्क्स चाहिए ही चाहिए, ठीक है, 55% मार्क्स चाहिए, नंबर चाहिए, ठीक है। अगर मान लो आप अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हो, अदर कैटेगरी क्या है, S C, S T, O B C, P W D, इन सब कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो 50% मार्क्स में भी आपका काम बन जाएगा। अगर हम इसके क्वालिफाइंग कट ऑफ की बात करें कि कट ऑफ कब कितने प्रतिशत तक जाती है, तो पास होने के लिए इसके दो पेपर होते हैं, पेपर वन पेपर टू। पास होने के लिए जनरल कैटेगरी वाले को 40% चाहिए होता है और अदर कैटेगरी वाले को 35% में भी काम चल जाता है, ठीक है। ये तो मैंने सिर्फ पास होने का बताया। जैसे मुझे याद है कि टेंथ ट्वेल्थ में हमारे क्या होता था कि 100 में से 33 नंबर आने वाला पास होता था, पर हमेशा फर्स्ट कौन आता था, जिसके नंबर ज़्यादा है, ठीक है। तो पास होने के लिए ये नंबर है, पर आपका जॉब मिले, सिलेक्शन हो, उसके लिए आप जितना ज़्यादा लाओ उतना अच्छा है, ठीक है। समझ में आता है? क्योंकि कई बार क्या होता है कि बच्चे सोचते हैं यार मेरे 40 तो आए, 40 की जगह 41 आ गए, पर मुझे जॉब नहीं मिली, गवर्नमेंट को ब्लेम करते हैं। तो क्योंकि रीज़न ये है दोस्तों कि पर ईयर NET Exam को 8 से 10 लाख बच्चे अपेयर करते हैं, तो 10 लाख के 10 लाख को जॉब नहीं मिल सकती क्योंकि इतने पोस्ट नहीं है। तो जितने पोस्ट है उसके हिसाब से जॉब मिलेगी, तो उनको किनको मिलेगी वो जॉब, जो उसके लिए एलिजिबल होंगे, जिनके नंबर ज़्यादा होंगे उनको मिलेगी। तो आपके जितने ज़्यादा नंबर आए उतना ज़्यादा फायदा, ठीक है। आगे बात करें एज लिमिट की दोस्तों और रिलैक्सेशन की बात करें कि कहीं कहीं पर छूट भी मिलती है क्या, तो normally JRF junior researcher fellowship के लिए 30 साल का, मतलब मोर देन 30 साल का टाइम होता है, मतलब नॉट, आप अगर जेआरएफ के लिए अपेयर करना चाहते हो जूनियर रिसर्चर के लिए, ठीक है, तो वहाँ पे 30 साल से ज़्यादा का टाइम नहीं मिलता, 30 साल तक अपेयर कर सकते हो। अगर जैसे मान लो अभी मेरी 23 साल है एज है, ठीक है, तो 23 साल है तो मतलब मेरे पास 7 ईयर और है UGC NET के जेआरएफ के लिए अपेयर करने का, ठीक है। और ये जो चेंजेस हुई थी ये कब का मैं बता रहा हूँ, कब के हिसाब से बता रहा हूँ, तो 1/6/2020 के अकॉर्डिंग, ठीक है, 1/6/2020 के अकॉर्डिंग ये 30 साल एज थी, ठीक है। और दूसरे सब्जेक्ट में जैसे मान लो आप असिस्टेंट प्रोफेसर की बात करते हो तो वहाँ पे कोई एज लिमिट नहीं है, पर आप रिसर्चर के तौर पे अप्लाई करना चाहते हो तो वहाँ पे 30 साल तक का एज लिमिट है कि 30 साल तक ही आप अप्लाई कर सकते हो, उससे ज़्यादा अगर एज हो जाती है, 31 हो जाती है, तो आप एलिजिबल नहीं हो उस जेआरएफ के लिए। पर असिस्टेंट प्रोफेसर में कोई भी एज लिमिट नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे एक एक्स्ट्रा चीज़ क्या जाता है दोस्तों कि अगर आप मान लो अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हो, ओबीसी, एसटी, इन सबसे बिलोंग करते हो, तो आपके पास पाँच साल का एक्स्ट्रा टाइम मिल जाता है कि आप पाँच साल तक और भी अप्लाई कर सकते हो। जैसे मान लो यहाँ पे तीस साल है तो आप यहाँ पे पैंतीस साल तक के लिए अप्लाई कर सकते हो जेआरएफ में भी, ठीक है। और NET वाले में तो उसका असिस्टेंट प्रोफेसर में तो कोई एज लिमिट नहीं है, ठीक है। यहाँ पे और भी अलग अलग तरह से चीज़ें दे रखी हैं कि आप किसी जॉब को करते हो तो अलग आ, मतलब इतना एज लिमिट की छूट है, दो साल की छूट है, चार साल की छूट है। आपको उसके बारे में जानकारी अगर और भी चाहिए तो आप UGC NET के वेबसाइट पे जाकर, ठीक है, उसको डिटेल में पढ़ सकते हो, जिससे आपका वो पूरा डाउट वहाँ पे क्लियर हो। पर नॉर्मली जो जानने वाली बात है यही है कि अगर मान लो कोई बच्चा आप में से रिसर्चर के तौर पर, जूनियर रिसर्चर के तौर पर वर्क करना चाहता है, तो उसके लिए एज लिमिट क्या है, थर्टी ईयर्स, ठीक है। अगर उसके पास कोई सर्टिफिकेट है जैसे ओबीसी, एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी का, ट्रांसजेंडर का, तो उसके पास पाँच ईयर और उसमें बढ़ जाता है, तो मतलब थर्टी फाइव ईयर्स का हो गया टाइम। जनरल के लिए तीस साल और बाकी अदर कैटेगरी के लिए मान लो थर्टी फाइव ईयर्स। और अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अपेयर करना चाहते हो तो उसमें कोई एज लिमिट नहीं है, आप जब मर्जी तक अपेयर कर सकते हो, कोई दिक्कत उसमें नहीं है, ठीक है, समझ में आता है। आगे बात करें दोस्तों, जो ये एक ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है यहाँ पर कि अब junior researcher fellowship JRF and eligibility for the assistant professor depends on the agreement aggregate performance of the candidate candidate in paper one and paper two UGC NET. देखो, अगर मान लो आप जूनियर रिसर्चर के लिए या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अपेयर करते हो तो इसके लिए क्या डिपेंड करता है कि आपका परफॉर्मेंस कैसा रहा है, जो आपने Exam दिया है कैंडिडेट का परफॉर्मेंस कैसा रहा है पेपर वन और पेपर टू में। तो इसके दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू UGC NET के, ठीक है। तो दोनों पेपर में आपका परफॉर्मेंस कैसा रहा उसके बेस पे आप उसके लिए अपेयर कर सकते हो। The candidate qualifying only for the assistant professor are not be considered for the awarding JRF. अगर मान लो आपने जो Exam दिया उसमें असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आपने क्वालिफाई किया है तो आप जेआरएफ के लिए, जूनियर रिसर्चर फेलोशिप के लिए आप एलिजिबल नहीं हो, ये माना जाता है, ठीक है। Candidate who qualifying the eligibility test for the assistant professor are governed by the rules and regulation regiment assistant professor of the university college and state government. देखो, ये जो अगर आप मान लो जूनियर प्रोफेसर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी क्लियर कर जाते हो तो जो ये सारा कुछ है ये कॉलेज, यूनिवर्सिटी और स्टेट के अंदर में आएगा, स्टेट गवर्नमेंट के अंदर में आएगा, वो आपका तय करेगी कि कहाँ पर आपको जॉब देनी है, ठीक है। जैसे मान लो मैं दिल्ली में रहता हूँ, दिल्ली से मैंने UGC NET के लिए अपेयर किया, तो जो दिल्ली गवर्नमेंट होगी, दिल्ली के जो यूनिवर्सिटी होंगे, वो कॉलेज होंगे, वो मुझे बुलाएंगे कि भैया आप आ जाओ यहाँ पे, यहाँ पे जाकर Exam दे दो। नॉर्मली एक कहूँ प्रोसेस ये हो गया कि जैसे ट्वेल्थ के बाद हम Admission के लिए जाते हैं कॉलेज के अंदर में, ठीक है, कॉलेज का फॉर्म भरते हैं, जब कट ऑफ निकलती है, कट ऑफ में देखते हैं कि अच्छा मेरा इस इस कॉलेज में नाम आ रहा है, ठीक है, इस इस कॉलेज के अंदर कट ऑफ कम है और यहाँ पे मैं Admission ले सकता हूँ, तो हम जाते हैं कॉलेज में। तो सेम प्रोसेस से यहाँ पर भी वही क्या होने वाला है, ठीक है, समझ में आता है।
आगे बात करें दोस्तों करियर ऑप्शन के तौर पे कि करियर ऑप्शन क्या क्या खुलते हैं, तो लेक्चरर के तौर पे, लेक्चरशिप के तौर पे यहाँ पे आप जा सकते हो, किसी मैनेजमेंट के तौर पे आप जा सकते हो प्राइवेट सेक्टर के अंदर में। दो गवर्नमेंट सेक्टर है दोनों मैंने बता दिया है कि जेआरएफ और जूनियर असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर जा सकते हैं। किसी भी कॉलेज में, प्राइवेट कॉलेज में भी लेक्चरर के तौर पे लग सकते हो आप, मैनेजमेंट के तौर पे लग सकते हो, कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन के तौर पे लग सकते हो, ह्यूमन रिसोर्स के तौर पे लग सकते हो, फाइनेंस मैनेजमेंट के तौर पे लग सकते हो। तो इसमें से अलग अलग सब्जेक्ट का डिपेंड करता है कि आप एमए किस में कर रहे हो। अगर मान लो आप एक एमए इकोनॉमिक्स में कर रहे हो तो आप फाइनेंस के तौर पे कहीं लग सकते हो। एमए आप मान लो इकोनॉमिक्स में कर रहे हो तो किसी एडवाइज़र के तौर पे, लीगल एडवाइज़र के तौर पे लग सकते हो। एलएलबी करने के बाद कर रहे हो एमए तो उसमें भी अलग अलग तरह की चीज़ें हैं। तो यहाँ पे कई तरह के ऑप्शन है, वो डिपेंड करता है कि वो सारे ऑप्शन कब खुलेंगे, जो आपके सब्जेक्ट होंगे उस पर डिपेंड करेगा सारा, ठीक है, कि आपका सब्जेक्ट किस तरह का है तो उसके हिसाब से लग जाएगा। अगर जैसे मान लो मैंने हिस्ट्री में एमए किया है और NET Exam दूंगा तो उसके बाद मुझे किसी म्यूजियम में भी जॉब मिल सकती है, ठीक है, NET का Exam क्लियर करने के बाद अलग अलग तरह से वो मेरे सब कुछ जो होगा, सारा कुछ जो डिपेंड करेगा जॉब का, वो मेरे सब्जेक्ट के ऊपर डिपेंड करेगा कि मेरे पास कौन से सब्जेक्ट्स है, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। और जो दो मेन ऑप्शन है वो तो मैंने बता ही दिया, असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर किसी भी कॉलेज में आप पढ़ा सकते हो, और दूसरा क्या कि जूनियर रिसर्चर के तौर पर आप कहीं पे भी रिसर्च के लिए जा सकते हो, ठीक है, और आगे अपनी तैयारी कर सकते हो। यहाँ पे एक लास्ट पॉइंट के बारे में हम बात करें तो UGC जो जो UGC NET Exam है वो साल में दो बार कंडक्ट करवाया जाता है, ठीक है। 2020 के अंदर में जो कोरोना वायरस की पेंडेमिक आया उसके कारण से हो नहीं पाया, ठीक है, तो इसको जून 2020 का Exam जो था डिले कर दिया गया सितंबर 2020 के लिए, ठीक है। तो सितंबर 2020 और नवंबर भी 2020 के अंदर में ये Exam हुआ। जो दिसंबर में Exam होने वाला था, ठीक है, मतलब Exam क्या होता है, एक जून में होता है, ठीक है, और दूसरा कब होता है, दिसंबर में होता है। जून और दिसंबर में Exam लिया जाता है। तो जून वाला जाकर सितंबर और नवंबर में जाकर Exam हुआ, सितंबर में Exam हुआ, नवंबर में Result आया, ठीक है। और जो दिसंबर वाला Exam था वो फिर से वापस से कोरोना वायरस आ गया, दिसंबर में फैलने लगा, तो उसको फिर से पोस्टपोन करके क्या कर दिया गया, मार्च और अप्रैल कर दिया गया। मार्च और अप्रैल में हो नहीं पाया Exam, तो मई जो आपका चल रहा है, तो इस मई में मतलब 8-10 डेट दी गई थी कि इन इन डेट पे NET का Exam होगा, पर फिर से वापस से कोरोना वायरस ज़्यादा बढ़ने के कारण लॉकडाउन लगा दिया गया, तो उसको फिर से वापस डेट आ गई, नई डेट आएगी तो उसमें Exam होगा। और सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों, UGC NET के Exam के लिए पर ईयर 10 लाख तक के बच्चे देते हैं Exam, ठीक है, 8 से 10 लाख बच्चे देते हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ा Exam है, बहुत ज़्यादा इसमें बच्चे क्राउड होते हैं, बहुत ज़्यादा बच्चे आते हैं। और मतलब सबसे मेन चीज़ क्या है कि इस Exam को क्लियर करते ही एक ऐसा करियर ऑप्शन आ जाता है जो ईजिली आपको जॉब देता है, ठीक है। अगर हम कुछ बेसिक चीज़ों के बारे इस बारे में बात करें इस Exam के, तो मोड ऑफ Exam क्या होता है, तो ऑनलाइन देना होता है, सीबीटी मोड से Exam होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, जो कंप्यूटर के ऊपर बैठकर आपने एसएससी का Exam दिया होगा कभी, तो उस तरह से Exam देना होता है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं। पेपर मीडियम क्या होता है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में होता है, जिस मर्जी में आप देना चाहो उसमें दे सकते हो। मिनिमम टाइम जो होता है वो 180 मिनट का होता है, 3 घंटे, मतलब 3 घंटे का पेपर होता है, पेपर 1 और पेपर 2, ठीक है, दो बार दो पेपर होते हैं। और टोटल मार्क्स का आते हैं, मतलब नंबर आते, क्वेश्चन आते हैं 150 नंबर, और टोटल नंबर होते हैं क्वेश्चंस के 300।
ठीक है, तो दो पेपर होंगे, डेढ़ डेढ़ सौ नंबर के दो क्वेश्चन, दो पेपर हो गए तो तीन सौ नंबर के पेपर बनता है टोटल। ठीक है, और जितना ज़्यादा आप करते हो, जितना ज़्यादा अच्छे नंबर आते हैं, उसके हिसाब से आपका परफॉर्मेंस देखी जाती है। ठीक है, तो ये जो NET का ऑप्शन है दोस्तों बहुत ज़्यादा सही है आज के टाइम के हिसाब से, क्योंकि आप जानते हो कि कितना ज़्यादा जॉब की महामारी है पूरे इंडिया में। ठीक है, क्या कंडीशन चल रही है, क्या सरकार कर रही है, वो सब कुछ जानते हो। तो जो UGC NET है एक अच्छा ऑप्शन के तौर पे देखा जाता है उन बच्चों के लिए जो एमए कर रहे हैं। ठीक है, एमए के बाद आगे की तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए। ऐसे आप देखोगे दोस्तों कि 90% क्या होता है कि एमए करने वालों की कोई वैल्यू नहीं होती, क्योंकि एक इस तरह की कोई अच्छी डिग्री नहीं है। ठीक है, एमए आजकल आम बात है, पर एमए करने के बाद आप UGC NET क्लियर करते हो तब एक अच्छा ऑप्शन मिल जाता है आपके लिए, अच्छा ऑप्शन खुलता है वहाँ पर। ठीक है, अगर पर आप UGC NET क्लियर नहीं करते, UGC NET की तैयारी नहीं करते तो दिक्कत है। अगर आप UGC NET करने की सोच रहे हो तो अभी से तैयारी करो, तब जाकर आप कुछ उसके लिए कर सकते हो, नहीं तो फिर कोई पॉसिबल वाली बात है ही नहीं। ठीक है दोस्तों, लास्ट में आप सभी बच्चों से एक बार दोबारा रिक्वेस्ट यही रहेगा कि एक सेकंड से भी कम टाइम लगता है तो हमारे The E Nub जो चैनल है उसको जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी हमें फॉलो करें। आप हमें Telegram पे जुड़ सकते हैं, ग्रुप को Join कर सकते हैं, The E Nub के नाम से ग्रुप है। ठीक है, इवन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का The E Nub के नाम से ही ग्रुप मिल जाएगा, आप हमें वहाँ पे Join करें। वहाँ पे कई तरह के पीडीएफ मिल जाएगी, कई तरह के वीडियो के लिंक मिल जाएंगे आपको। और सबसे पहले Telegram पे ही डाली जाती है लिंक, तो वहाँ पे जरूर फॉलो करें, जिससे आपको हर तरह की पीडीएफ का अपडेट मिले और टाइम से आपको जो भी वीडियो डाली जाए उसके बारे में पता चले। ठीक है, तो एक सेकंड से भी कम टाइम लगता है, सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best.